Hello friends, welcome back to my knitting channel, जिसकी आज की वीडियो में हम सिंगल कलर का डिज़ाइन बनाना सीखेंगे। जो सिंगल कलर का डिज़ाइन हम आज बनाने वाले हैं, इसके लिए देखिए यहाँ पर मैंने डबल सिलाई में सेवनटीन फंदे डाले हुए हैं। आप फाइव के मल्टीपल में प्लस टू करके अपने प्रोजेक्ट के अकॉर्डिंग कितने भी फंदे ले सकते हैं। लेकिन ये बात ध्यान रखें कि इनको आपको लूज़ बना, लूज़ लेना है, जो फंदे आपने डालने हैं वो बहुत लूज़ होने चाहिए, वरना ये डिज़ाइन आपका नहीं चलेगा। इसलिए देखिए दो सिलाई मिलाकर हमने यहाँ पर फंदे डाले हुए हैं। इसकी फर्स्ट रो हम बनाना शुरू करेंगे राइट साइड से, तो चलिए शुरू करते हैं। ये देखिए इसके लिए हमने एक सिलाई निकाल ली यहाँ से। अब फर्स्ट रो हम बनाएंगे राइट साइड से। पहला फंदा हम सीधा बुनेंगे। देखिए इस फंदे को हमने सीधा बुना। इसके बाद धागा आगे लाएंगे। ये हम धागा आगे लाए। अब नेक्स्ट पांच फंदों को पांच फंदों को हमने एक साथ सिलाई पर लेना है पीछे की तरफ से। ये देखिए पांच फंदे हमने एक साथ सिलाई पर लिए पीछे की तरफ से। इनको हम सीधा बुन लेंगे। देखिए धागा हमारी साइड ही रहेगा, आगे की साइड, और इनको हम सीधा बुनेंगे। ये हमें पांच फंदे एक साथ बुनने हैं, इसीलिए मैंने कहा था कि धागा आपको लूज रखना है। देखिए पांचों को हमने बुना और निकाल दिया। यहाँ पर हमारे फंदे कम हो जाएंगे क्योंकि हमने पांच फंदे एक साथ बुने और फंदे हमने यहाँ पर नहीं बढ़ाए। धागा आगे लाएंगे, फिर से पांच फंदे हम एक साथ सिलाई पर लेंगे। इनको देखिए हम सीधा बुन लेंगे इस तरह से। कोशिश करें कि यहाँ पर सिलाई आपकी नोक वाली हो, वरना आपका ये जो फंदा है ये नहीं पकड़ में आएगा। देखिए इस तरह से दो बार हमने बुना, फिर से धागा आगे लाएंगे और फिर से पांच फंदे सिलाई पर ले लेंगे। ये देखिए हमारे पास तीन ही पेयर थे फाइव के, तीनों हमने बना लिए। अब हमारे पास लास्ट फंदा है, इसको सीधा बुनते हुए कंप्लीट कर लेंगे। देखिए फर्स्ट रो हमारी राइट साइड से कंप्लीट हो गई है। रॉन्ग साइड में आ जाते हैं रो टू के लिए।
रो टू में देखिए फ़र्स्ट फंदा जो हमारा एक्स्ट्रा स्टिच है, इसको तो हम एक सिंगल ही बुनकर कंप्लीट कर लेंगे, उल्टा बुन लेंगे इसको हम। इसको बिना बुना हम इस डिज़ाइन में नहीं रख रहे हैं क्योंकि हमारे पास यहाँ पर जो ये जो डिज़ाइन है ये थोड़ा जालीदार बनता है, तो इसलिए हम इसको बुन रहे हैं उल्टा। अब देखिए हमने क्या करना है, नेक्स्ट दो फंदे हम सिलाई पर लेंगे। एक फंदा तो वो जो हमने पांच फंदे एक साथ बुने थे और एक फंदा जिसको हमने धागा आगे किया था उससे हमारा एक लूज स्टिच बन गया था। दोनों को हमने एक साथ सिलाई पर लेना है। देखिए इस तरह से हम एक बार इसे उल्टा बुनेंगे। अभी हम सिलाई पर से इसको नहीं निकालेंगे। अब देखिए ध्यान रखें कि ये हमें लूज बुनना है थोड़ा सा, इसको हमें टाइट नहीं करना है। धागा आगे घुमाएंगे वापस, फिर से एक बार इनको हम बुनेंगे। इसको भी इस बार हम लूज धागा आगे घुमाएंगे, फिर से एक बार बुनेंगे। ये देखिए इस तरह से हमने फिर से अपने पांच फंदे बना लिए हैं। अब फिर से हमें यही करना है। नेक्स्ट दो फंदे हम एक साथ सिलाई पर लेंगे, इनको बुनेंगे, थोड़ा लूज बुनेंगे, फिर धागा घुमाएंगे इसके ऊपर से, एक बार फिर से बुनेंगे इन दोनों को ही, फिर से धागा घुमाएंगे और एक बार और बुनेंगे। तीन बार हमें फंदों को बुनना है, दो बार हम धागा घुमाएंगे तो इस तरह से हमारे पांच फंदे कंप्लीट हो जाएंगे जो हमने पिछली सिलाई में कम किए थे। चलिए फिर से एक बार बनाते हैं। ये एक बार बुना, धागा घुमाएंगे, फिर से एक बार बुनेंगे, धागा घुमाकर फिर से एक बार बुनेंगे। तो इस तरह से देखिए ये हमने तीन बार बुना। अब हमारे पास लास्ट स्टिच स्टिच है, इसको हम उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेंगे। अब देखिए दो सिलाई का हमारा ये डिज़ाइन था, दोनों सिलाइयाँ हमने इसकी बना ली। देखिए डिज़ाइन हमारा दो सिलाइयों में ही दिखना शुरू हो गया है। चलिए फिर से एक बार रिपीट करते हैं। पहला फंदा हम सीधा बुनेंगे, ये पहला फंदा हमने सीधा बुन लिया, धागा आगे लाएंगे, पांच फंदे जो हमने ये पांच फंदे बनाकर तैयार किए हैं इनमें अपनी सिलाई को एंटर करेंगे पीछे की तरफ से और इन फंदों को सीधा हम बुन लेंगे। इस बार आपको पांच फंदे बहुत इजीली मिल जाएंगे क्योंकि हमने ये बुनकर तैयार किए हैं, सारे फंदे हमारे एक साथ ही हैं।
ये देखिए इस तरह से फिर से धागा घुमाएंगे। देखिए तीनों हमारे पेयर कंप्लीट हो गए हैं। ये फंदा हमने बुना कंप्लीट कर लिया। रो वन को हमने यहाँ पर रिपीट किया है। अब यहाँ हम रो टू को रिपीट करेंगे। ये देखिए इस तरह से हमारी रो टू रिपीट हो गई। अब यहाँ पर देखिए आप डिज़ाइन हमारा दिखना शुरू हो गया है। थोड़ा और बड़ा बनाएंगे तो ये डिज़ाइन हमारा देखिए इस तरह से दिखना शुरू हो जाएगा। ये बहुत सुंदर लगता है जब पूरा बन जाता है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Thank you.